हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप सभी एकदम बढ़िया होंगे। देखिए, आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, थोड़ा सा काफ़ी टाइम हो गया कि जो है आपकी वैकेंसी के बारे में कोई अपडेट नहीं मिली है, तो आज हम लोग एक छोटी सी अपडेट के बारे में बात करेंगे। इसमें आगे ये भी बात करेंगे किस किस जो है आगे कैसे कैसे प्रक्रिया होने वाली है, थोड़ा सा इस चीज़ को हम लोग समझेंगे। और सबसे लास्ट में हम लोग बात करेंगे कि आपको आगे कैसे अपना काम आगे बढ़ाना है, ठीक है। तो आइए सबसे पहले हम लोग देखते हैं, बिना ज्यादा समय गंवाए। तो अभी आपने देखा कि एक आपको सूचना मिली है कि जो आपके आयोग के परीक्षा नियंत्रक हैं उन्होंने अपना पद संभाल लिया है। तो आप कहेंगे ये सूचना तो पहले मिल चुकी है। जी हाँ बिल्कुल, इनका जो है चयन किया जा चुका था लेकिन इनकी नियुक्ति नहीं हो पाई थी, इन्होंने कार्यभार नहीं संभाला था। तो अभी जो है इन्होंने अपना कार्यभार क्या किया है, संभाल लिया है और तीन साल के लिए इनको अब उस पद पर नियुक्त कर दिया गया है, ठीक है। अब बात आती है कि इनके नियुक्ति से क्या हमको फायदा होने वाला है, क्या नुकसान होने वाला है। तो जाहिर सी बात है नुकसान तो होगा नहीं, फायदा ही होगा जब भी होगा। तो फायदे क्या हो सकते हैं उसको एक बार देखते हैं। तो देखिए, परीक्षा नियंत्रक का कार्य ये होगा कि जो भी आयोग का कैलेंडर आना होगा उसमें ये क्या करेंगे, ये परीक्षा की डेट्स को जो है डिसाइड करेंगे, पहली चीज है। दूसरी चीज ये है कि जो प्रश्न पत्र बनाने के लिए समिति बनी होगी, ये कोई भी डेट अगर देंगे तो उनके उनसे बातचीत करके, उनसे सलाह मशविरा करके तभी डेट मिलेगी। क्यों? क्योंकि अगर आपकी कोई भी परीक्षा करानी होगी तो उसके लिए प्रश्न पत्र तैयार होगा तभी तो ये डेट आगे दे पाएंगे, या प्रश्न पत्र तैयार होने की स्थिति में होगा तभी ये डेट दे पाएंगे। ठीक है भाई, ये चीज आप समझ गए। तो सबसे पहले तो बात ये हो जाएगी कि परीक्षा की तिथि जो है, अब संभावना ये होगी कि कुछ परीक्षाओं की तिथि तो एकदम निर्धारित हो जाएंगी। डिपेंड करता है कैलेंडर पर। कैलेंडर अगर जल्दी में जारी करेंगे तो उसमें भी ये होगा ना कि कैलेंडर एक साल के लिए जारी करेंगे, छह महीने के लिए जारी करेंगे, ये भी बात आ जाती है। फिलहाल जो कैलेंडर जारी होता है पूरे एक वर्ष का जारी कर दिया जाता है ताकि उस हिसाब से बच्चे अपनी तैयारी को आगे बढ़ाते रहें। यदि एक वर्ष के लिए कैलेंडर जारी हो रहा है लेकिन उसमें आपको समय फिर भी मिल रहा है कैलेंडर जारी होने में, देखिए आपका अक्टूबर चल रहा है अभी, इसके बाद मुझे लगता है कि नवंबर में भी कैलेंडर जारी नहीं हो पाएगा, होगा तो दिसंबर में होगा और उसमें बहुत सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। कौन कौन सी चीजें देखने को मिल सकती हैं पहले ये देख लेते हैं हम लोग। तो सबसे पहले आपको देख लीजिए जो अभी तक फॉर्म भरे जा चुके हैं, किनके किनके फॉर्म भरे जा चुके हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर, पीजीटी, टीजीटी, ये फॉर्म भरे जा चुके हैं 2022 में ही, ठीक है। <clears throat> ये फॉर्म 2022 में भरे जा चुके हैं। देखिए तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं है तो हम लोग <laughs> चीजों को आराम से समझ लेंगे, उसके बाद आगे बात करेंगे कि कैसे आपको तैयारी करनी है, ठीक है।
और एलटी ग्रेड की तैयारी जितने हमारे साथी कर रहे हैं वो भी अपनी तैयारी में लग जाएं, क्योंकि एलटी ग्रेड की वैकेंसी एकदम श्योर है कि आपको मिल जाएगी। कितनी मिलेगी इस पे अभी कोई चर्चा नहीं हो पाएगी, लेकिन आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी। और ये भी आप जान लीजिए कि कब मिलेगी, तो देखिए <clears throat> निश्चित तो तब होगा जब आपके आयोग का कैलेंडर जारी होगा, तभी निश्चित हो पाएगा सब कुछ। लेकिन फिर भी अगर हम बात करें तो अभी 2024 में तो आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। जहां तक मैं मानता हूं कि 2024 में बचा ही कितना है, तीन महीने जिसमें से एक चल रहा है, ठीक है। तो अगले आने वाले दो महीनों में परीक्षा तो बिल्कुल नहीं हो पाएगी, ये तो श्योर है। तो अगर इनकी हम परीक्षाओं की बात करें तो ये 2025 में एकदम आपको देखने को मिल जाएगी इसकी परीक्षा, ठीक है। तो 2025 के लिए आप तैयारी करनी शुरू कर दीजिए। <clears throat> उसमें भी बात आती है कि 2025 में भी कब, नवंबर दिसंबर में मिले तो क्या करें? नहीं, आपको मुझे जहां तक लगता है कि आपको शुरू के चार से पांच महीने के अंदर आपको परीक्षा देने को मिल जाएगी। तो अगर आप अभी से तैयारी कर रहे हैं तो आपके पास कितने महीने का समय है? मैक्सिमम पांच महीने आप मान के चलिए कि आपको समय मिलेगा इस चीज के लिए पांच महीने का, क्योंकि जब आयोग अपना कैलेंडर जारी कर देगा, मान लीजिए दिसंबर में भी अगर जारी होता है तो उसमें इनकी डेट सबसे पहले आएंगी, ठीक है, और जो नई भर्तियां होनी है उनकी डेट उसके आगे आएंगी। तो मान के चलिए कि इनको तो देने का मौका मिलेगा, हो सकता है एलटी ग्रेड में एक आध दो महीने का और मौका मिल जाए, पांचवें छठवें महीने में हो, ठीक है। तो इन चीजों को आप समझ गए होंगे। अब अगर हम बात करते हैं कि आयोग, देखिए इन परीक्षाओं का जो पैटर्न है पहले से डिसाइडेड होता है कि इनमें किस तरीके के प्रश्न पूछे हो जाते हैं, क्योंकि ये जो है स्पेशल सब्जेक्ट के लिए होते हैं, ठीक है, स्पेशल सब्जेक्ट की परीक्षाएं होती हैं, तो इसमें पहले से पता होता है कि हमको उसी सब्जेक्ट की चीजों को क्या करना है, उसी सब्जेक्ट की चीजों को आगे करना है, ठीक है। अगर हम बात करें कि बाकी की जो आपकी परीक्षाएं हैं, क्योंकि ज्यादातर हमारे साथी हैं जो यूपी टेट और सुपर टेट के लिए जुड़े हैं, तो उनकी अगर हम बात कर लेते हैं तो वो तो इस वर्ष में तो कुछ होना नहीं है, ठीक है। यदि आपका यूपी टेट भी होगा तो वो भी इस वर्ष में तो नहीं होगा, ये तो श्योर है। तो कब होने की संभावना है? तो सबसे पहले यूपी टेट की अगर हम बात करें तो यहां पर कुछ चीजें हैं जो आपको समझ लेनी चाहिए। क्या-क्या चीजें हैं जो आपको समझनी चाहिए? देखिए सबसे पहले तो आप ये समझिए ना यूपी टेट में कि अब की बार नया आयोग है, ठीक है, आयोग आपका नया है, और जो पेपर बनाने के लिए जो समिति बनी है वो भी समिति जो बनी है वो भी क्या है, वो भी एकदम नई है, ठीक है।
अब नई होने से क्या समस्या आएगी, तो यहां पर कई सारी चीजें हो सकती हैं। क्या क्या चीज, जैसे आप समझिए कि जो आपके सीटेट का पैटर्न है, ठीक है, जो आपके सीटेट का पैटर्न है उसमें क्या होता है, आपकी जो प्राइमरी की बुक्स होती हैं, ठीक, उन बुक्स से सबसे ज्यादा क्वेश्चंस उसमें रखे जाते हैं। तो यहां पर संभावना ये बनेगी कि अगर आयोग जो है, जो नई समिति बनी है, वो ये चाहे कि हम प्राइमरी के लेवल का जब बनाएं तो वहां से भी चीजें उठाएं, तो थोड़ा सा कुछ नया आपको देखने को मिल सकता है, पहली चीज। दूसरी चीज ये है कि अगर ये पुराने पैटर्न पर ही चलते हैं तब भी उसमें कुछ ना कुछ आपको जो उसका पैटर्न होगा ना, उसमें आपको चेंज देखने को मिल सकता है। तो अगर ऐसी बात है तो आपको क्या करना चाहिए, आपको ये चाहिए कि जो भी आप देख रहे हो सिलेबस अभी तक का, पहले तो उसको कंप्लीट कर लीजिए, उसके बाद उसके आगे पीछे की चीजों को आपको लेके चलना पड़ेगा, लेके चलना पड़ेगा, क्योंकि जो है अगर आप अभी से नहीं पढ़ेंगे फिर अचानक से जब आपको मिल जाएगा कि अब UPTET आ गया है तो उसके लिए फिर आप लोग परेशान होने लगेंगे, है ना। इसलिए आप अभी से अपनी तैयारी को आगे बढ़ाइए। UPTET के लिए अगर आप देख रहे हैं तो भी अगर आप पहले से UPTET क्वालिफाइड हैं, ठीक है, या आप पहले से सीटेट क्वालिफाइड हैं, तो आपको दोबारा इसके लिए अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप सीधे Supertet की तैयारी पर लगिए, ठीक है। और अगर मैं आपको बताऊं कि आप UPTET देना भी चाहते हैं तो भी आप अगर सीधे Supertet की तैयारी करते हैं तो भी आपको कोई समस्या नहीं होगी, UPTET बहुत आराम से आपका निकल जाएगा। अब अगर हम बात करें कि Supertet की, तो ये भी देखिए 2025 में ही देखने को मिलेगा, पहली चीज है। अगर देखने को मिलता है तो मैं आपको डिमोटिवेट कभी नहीं करना चाहता और ना तो मैं करता हूं। मैं हमेशा ये कहता हूं कि आपको परीक्षा मिलेगी, लेकिन अभी ये तो क्लियर हो जाए कि इनका अनुपात समानुपात बराबर है कि कैसे क्या है। हालांकि डगमगा गया है, 2025 में संभावना पूरी है कि आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन कब मिलेगा ये समझिए। यदि आपको यूपीटीईटी जो UPTET आपका है तो 2024 में तो कोई चांस बन नहीं रहा है UPTET हो जाए, होगा भी तो 2025 के मान लीजिए तीसरे या चौथे महीने में हो जाए तो बहुत अच्छी बात हो जाएगी कि हो गया, पहली चीज। अब अगर UPTET कराएंगे तो उसके बाद आपको Supertet की परीक्षा देखने को मिलेगी, वो भी तीन महीने का कम से कम समय आपको मिलता है जब कोई नोटिफिकेशन आता है और उसके परीक्षा में। हालांकि कैलेंडर, अगर कैलेंडर इन्होंने दे दिया उसमें इसका जिक्र हो गया तो डेट आपको पहले से पता होंगी, फिर भी वो आगे पीछे हो सकती हैं। लेकिन आप ये मान के चलिए कि अगर तीन महीने का समय आपको मिलता है तो भी आपका जो 2025 है ना, ये आपका आधा तो चला ही जाएगा उसमें। तो अभी भी अगर देखें तो छह मंथ या छह से आठ मंथ कह सकते हैं कि अभी है, तब जब हम लोग मान रहे हैं कि आयोग काम करेगा तो दे देगा, भर्ती दे देगा, उसके लिए हम मान रहे हैं, ठीक है।
अब यहां पर फिर बात आती है कि अगर आप Supertet की तैयारी कर रहे हैं तो कैसे उसको टैकल करें, कैसे उसको तैयार करें कि सब कुछ आपका तैयार हो जाए समय पर, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि अगर आप इसके लिए भी तैयारी कर रहे हैं तो बहुत जल्दी नहीं है कि एकदम तुरंत हो जाएगा, लेकिन हाँ इतना है कि जो अभी का सिलेबस है Supertet का उसको आप एक महीने दो महीने में तैयार भी नहीं कर पाएंगे, तो उसके लिए आपको पर्याप्त समय की जरूरत पड़ेगी। तैयार उन्हीं का होता है जितने लोग आपको बताते हैं कि मैंने तीन महीने पढ़ के तैयार कर लिया, नौकरी ले ली, इतने नंबर ले आए, नहीं, गलत होता है। मैं हमेशा बताता हूं कि किसी भी परीक्षा में यदि कोई अच्छे नंबर लाता है और ये कहता कि मैंने दो महीने में तीन महीने में पढ़ के नंबर ले आए, वो सरासर गलत कहता है। ये कोई बीटीसी का एग्जाम नहीं है कि बीटीसी में लिख दिया बढ़िया, जितना लिखा उतना हमको नंबर मिल गया, ऐसा एग्जाम नहीं है ये। <clears throat> आप यकीन मानिए कि उसके कुछ सब्जेक्ट पहले से अच्छे रहे होंगे, पहली चीज। बाकी के सब्जेक्ट में इतना नॉलेज रहा होगा कि उनको कुछ ही जोड़ना था, बाकी सब रिवीजन करना था, तब जाकर के दो से तीन महीने में अच्छे नंबर आ पाते हैं। यदि आप Supertet के लिए देख रहे हैं और पहले से जो पढ़ा है वो भूल गए हैं, या अभी आप नए हैं, अभी शुरू कर रहे हैं, तो उसके लिए आपको समय की जरूरत है, ठीक है। आप पर्याप्त समय देंगे तभी जाकर के आपकी तैयारी कंप्लीट हो पाएगी। अब उसके लिए अगर आप अभी का सिलेबस देखेंगे तो वो आपको बहुत ब्रॉड दिखता है, ठीक है, तो उसको तैयार करने में आपको टाइम भी लगेगा। भाई दो चीजें मैं बताता हूं। <clears throat> एक तो ये है कि आपको नौकरी पानी है, पहली चीज तो ये है कि नौकरी पा जानी है। जैसे ये लाइन है नौकरी वाली, आपको बस यहां पहुंच जाना है कि आप नौकरी पा जाइए, पहली चीज है। ये तो उनके लिए है जो किसी तरह नौकरी पा जाए, बहुत मेहनत नहीं कर पा रहे हैं या याद नहीं हो रहा है या नहीं समझ पा रहे हैं, वो चाहते हैं कि हमको नौकरी मिल जाए। लेकिन यदि आप ये चाहते हैं कि आपको नौकरी मिले लेकिन आपको अपने घर में नौकरी मिल जाए भाई, तो इस वाली लाइन से इतना ऊपर जाना पड़ेगा, तो वो एक दो महीने की तैयारी में नहीं हो पाता है। और अब अगर आप सिलेबस देखेंगे फिर तो आप बिल्कुल कहेंगे कि नहीं हो पाएगा एक दो महीने में। तो क्या करना है, अभी से आपको लगना है। और लगने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा भाई, जीरो से आप अभी से तैयारी अगर शुरू करेंगे तब जाकर के आप एकदम बढ़िया से जाएंगे। या अगर आपकी तैयारी है तो बिल्कुल छोड़िए मत, एक एक चैप्टर, एक एक चैप्टर, एक एक चैप्टर आप निपटाते जाइए अभी से, ठीक है। शॉर्ट नोट बनाइए, ऐसे नोट्स बनाइए कि दो मिनट में एक चैप्टर आप रिवाइज कर लीजिए, ऐसे नोट्स आपके पास होने चाहिए। आंख बंद करिए, चैप्टर घूम जाए सामने, तब जाकर के तैयारी होती है पूरी। अब यहां पर अगर आपको तैयारी शुरू करनी है तो देखिए, मैं बार बार कहता हूं कि ये तीन चीजें आपको चाहिए होती हैं। पहली चीज क्या है, syllabus, previous year question paper, और फिर आपको क्या चीज पढ़नी है ये पता होनी चाहिए। अब देखिए सिलेबस का क्या है, जो पुराना है उसी को आपको देखना है। मैं बार बार कहता हूं सब्जेक्ट, उसके टॉपिक, कहां से क्वेश्चन उठते हैं वो आपको पता होने चाहिए, वो प्रीवियस ईयर से आपको पता चलेंगे। तो इनका एनालिसिस जो होगा, ठीक है, ये एनालिसिस जो होगा ये आपको इसी चैनल पर कुछ तो पहले से है, लेकिन हम लोग एक बार कोशिश करके जितना पूरा सुपर टेट का सिलेबस है उसका हम लोग एक बार एनालिसिस करके देखते हैं और उसके हिसाब से अभी से तैयारी अच्छे से शुरू कर देते हैं। उसमें मैंने एक से जो आपकी जो तीन चार पांच की जो बुक्स हैं, ठीक है, वो भी ईवीएस की जो बुक्स हैं उसको बढ़िया से एकदम पढ़ाया गया है, तो उसे आप जा करके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, एकदम बिल्कुल बेसिक से और हाई लेवल तक की उसमें क्लासेस हैं, तो उन्हें आप जा करके देख सकते हैं, वो आप तैयार कर लीजिए। उसके अलावा जब एनालिसिस आपको मिलेगा तो वहां पे आपको टॉपिक भी मिल जाएंगे, ठीक है, टॉपिक मिल जाएंगे तो आप उन टॉपिक को कहीं से भी पढ़िए। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप यहीं से पढ़िए, जरूरी ये है कि आप सेलेक्ट हों, यहां से हो या कहीं से भी पढ़ के हो, मायने यही रखता है कि आपको नौकरी मिलनी चाहिए, ठीक है। तो आप पहले टॉपिक देखिएगा, टॉपिक देखने के बाद मैं उसमें यह भी रखूंगा ना कि प्रीवियस ईयर में जो भी क्वेश्चंस आए हैं वो चाहे यूपी टेट के हों या सुपर टेट के हों, तो वो कैसे और कहां से पूछे गए हैं ये आपको पता चल जाएगा, टॉपिक पता चल गया। अब आपको जरूरत होगी कंटेंट की, ठीक है। तो यदि आपको ये पता है कि यही टॉपिक है, ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो आप बिल्कुल पढ़ सकते हैं, कहीं से भी ढूंढ डांट के पढ़ लीजिएगा। अगर यहाँ पे आपको पढ़ना है तो बिल्कुल आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हमारा टेलीग्राम परिवार है Study Shala 2.0 ऑफिशियल के नाम से, तो इसे भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको सारी इंफॉर्मेशन दी जाती है। इन फ्यूचर इसमें और भी आपको कंटेंट भी प्रोवाइड कराए जाएंगे, ठीक है। तो ये चीजें हैं जिनको आपको समझ के चलना है। अब दूसरी चीज ये हो जाती है कि आप तैयारी तो कर रहे हैं, ठीक है, तो उसमें कैसे आप तैयारी करें कि आपको अपने घर मिले। ये सिलेक्शन प्रोसीजर जो होता है, हमारे बहुत से साथी हैं उनको नहीं पता होगा, जिनका बैकग्राउंड टीचिंग का नहीं है या उनके परिवार में कोई ऐसा नहीं है या ऐसे लोगों से नहीं जुड़े हैं जो जो है नौकरी कर रहे हों, या फिर पूछ नहीं पाए हैं, जानते नहीं है कि कैसे नौकरी, कैसे ये आपकी जो टीचिंग जॉब है आपके घर के बगल में मिलती है, या आपने देखा होगा बहुत लोगों के नंबर अच्छे हैं फिर भी उनको दूर मिल गया, तो ऐसा कैसे होता है, क्या होता है, ये हम एक वीडियो में अच्छे से समझ लेंगे। वहां से आपको थोड़ा सा ये पता चलेगा कि आपको क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए कि आपको अपने घर के आसपास में नौकरी मिल जाए, ठीक है। हाँ, मैं बार बार कह रहा हूं नौकरी मिल जाए, तो सबसे बड़ी बात तो ये आप बोलेंगे कि सर पहले आए तो, तो मैं भी कह रहा हूं बिल्कुल, मैं उसी के लिए कह रहा हूं कि जब आए तो आपको अपने घर में मिल जाए, मैं इसकी बात कर रहा हूं, ठीक है। पिछले पांच छह सालों से भले आप तैयारी कर रहे हैं, नहीं आ रही है, नहीं आ रही है, डिमोटिवेट हो जाते हैं, बिल्कुल हर कोई डिमोटिवेट होता है, लेकिन मोटिवेशन का एक सबसे बेस्ट तरीका है जो इनर मोटिवेशन होता है आपका, आप अंदर से मोटिवेट रहिए। जैसे एक हमारे आपके साथी हैं अतीक अहमद, ठीक है, मैंने उनको देखा, वो लगातार पढ़ते जा रहे हैं, इस समय उनकी तैयारी एकदम बहुत बेहतरीन है। आप ही लोगों के साथ क्लास अटेंड करते हैं, बहुत ही बेहतरीन तैयारी उन्होंने कर रखी है। तो जब भी मैं श्योर हूं कि जब भी परीक्षा होगी तो बिल्कुल नंबर उनके अच्छे आ जाएंगे, तो वहां पर संभावनाएं ये होंगी कि आसपास में नौकरी मिल जाएगी। ठीक है, तो ये सारी चीजें मायने रखती हैं कि जब आप तैयारी कर रहे हो तो उन चीजों को इतने अच्छे से आप पढ़िए ताकि आपको परेशान होने की जरूरत ना पड़े। मोटिवेशन आपको कहां से आएगा? तो मोटिवेशन के लिए सबसे बेस्ट तरीका मैं आपको बताता हूं कि आप सब्जेक्ट आपको पता है कौन कौन से पढ़ने हैं, आपको टॉपिक पता है कौन कौन से पढ़ने हैं, ठीक है। उसके बाद जब आपका टॉपिक तैयार हो जाए तब आप इसकी प्रैक्टिस करिए, ठीक है, प्रैक्टिस करिए और उसके बाद फिर आपको जो नई चीज मिले इस टॉपिक में आप जोड़ लीजिए, समझ रहे हैं। तो पढ़ते जाइए, जोड़ते जाइए, पढ़ते जाइए, जोड़ते जाइए। फिर आप क्या करिए, एक शॉर्ट नोट ऐसा बनाइए कि आप उसे पांच मिनट में एक चैप्टर आप तैयार कर लीजिए। जब ऐसी चीजें आपके पास हो जाएंगी तब आप कहिएगा कि सर एकदम अब अगर नहीं आई तो बहुत बेकार हो जाएगा सब कुछ, है ना। तो पहले इस लेवल पे आप पहुंचिए, और मैं गारंटी दे रहा हूं कि आप इस लेवल पे अगर पहुंच गए हैं तो कहीं ना कहीं आप सिलेक्शन ले चुके हैं, है ना। तो आप तैयारी करिए, चैप्टर आपके दिमाग में जिस दिन घूमने लगेगा उसी दिन आप अपनी तैयारी को मान लीजिएगा कि आपकी तैयारी कंप्लीट हो गई है। जो आपका चैप्टर अभी कमजोर है, नहीं बढ़िया है, उस पर पूरा फोकस कर दीजिए, उसको अच्छा बनाइए। क्योंकि आप यकीन मानिए कि आपके जितनी वैकेंसी आने वाली है ना, उसके दो गुना तो ऐसे बच्चे होंगे ही जो एकदम लग करके दिन रात तैयारी कर रहे हैं अभी से। तो आप बताइए, उनको अगर पाना है तो पहले तो उनके बराबर आने के लिए आपको लगातार मेहनत करनी पड़ेगी। अब यहां पे आप समझिए कि जब ज्यादा सब्जेक्ट हैं, ठीक है, ढेर सारे सब्जेक्ट अगर हैं और आप इनमें से दो में भी कमजोर पड़ गए और कोई ऐसा है जो अभी से सब पे लगा हुआ है, तो आप बताइए उसके बराबर पहुंच पाएंगे? नहीं पहुंच पाएंगे। तो ये ऐसी परीक्षा है कि यहाँ एक नंबर आधा नंबर भी मायने रखेगा। क्यों मायने रखेगा? क्योंकि आप एक नंबर अगर किसी से पीछे हो गए ना, तो जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे एक नंबर की वैल्यू इतनी होगी कि या तो आप नौकरी से चूक जाएंगे या तो आप अपने घर से बहुत दूर चले जाएंगे। अब मन में आएगा नौकरी कहीं मिल जाए, बस मिल जाए, तो मैं मानता हूं मिल जाए, लेकिन मिलने के बाद फिर वही कष्ट देने लगता है कि इतना दूर कैसे हो गए हम, ठीक है। तो अभी से तैयारी में लगिए, जम के लगिए, एक बार और पूरा कंप्लीट करिए, नोट्स बना के रख दीजिए, नहीं आएगी वैकेंसी तो देखा जाएगा, ठीक है, लेकिन एक बार अपनी तैयारी को एकदम पूरा कंप्लीट करके रखिए। तो हम लोग सिलेबस एनालिसिस जो है आपको उपलब्ध कराएंगे, जिससे आप अपनी तैयारी को थोड़ा सा और बढ़िया से आगे बढ़ाना शुरू कर दीजिए। टॉपिक हम डिसाइड करेंगे, उसमें शॉर्ट में हम लोग उस टॉपिक को कवर भी किया जाएगा, जिससे कि आपकी तैयारी और बेहतर हो जाए, ठीक है। तो चलिए उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी, और अगर आपको पसंद आई हो तो बिल्कुल चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।